Hey guys, welcome back to another video of crypto series. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसे token के बारे में जो एक नया इन्वेस्टर या जिसकी पॉकेट इतना अलाउ नहीं करती तो वो भी इजीली खरीद सकते हैं एंड इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रिटर्न आने की उम्मीद है। तो please make sure to like the video and comment करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। पिछली कुछ वीडियोस पे ठीक ठाक व्यूज़ आए हैं पर प्लीज़ सपोर्ट। तो आज हम बात करने वाले हैं तीन token के बारे में। पहला token है ट्रोन, दूसरा है बीटीटी, तीसरा है WINK W I N. ठीक है, अब ये तीनों token के एक साथ बात क्यों कर रहे हैं हम? Because ये तीनों token एक ही कंपनी, एक ही ऑर्गेनाइजेशन का है और जैसे कि ट्रॉन इसका लीडर है। ठीक है, तो अब हम चलते हैं सीधा ट्विटर हैंडल पे। तो ये जस्टिन सन जो है, इसका ये जो है फाउंडर है, ट्रॉन फाउंडेशन में काम करते हैं, ये फाउंडर है ट्रॉन बीटीटी का एंड विंक का। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी न्यूज़ ला रहे हैं आजकल, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ ला रहे हैं, जैसे कि आप सब देख ही सकते हैं अभी कि। और सबसे मेन बात ट्रॉन की जो टी आर सी ट्वेंटी token है, जो ट्रॉन का token है, उससे काफ़ी ज़्यादा इजीली ट्रांजैक्शंस हो सकती है। जैसे आपको कभी भी यू एस डी टी डिपॉजिट करना है या कुछ भी डिपॉजिट करना है, उसमें आपके कुछ ऑप्शंस आते हैं। पहले binance चेन का ऑप्शन आता है, फिर इथीरियम नेटवर्क का ऑप्शन आता है, फिर सोलाना का आता है ऑप्शन, फिर टी आर सी ट्वेंटी का आता है। तो टी आर सी ट्वेंटी अभी तक फास्टेस्ट नेटवर्क है, अभी तक फास्टेस्ट उसका काम चल रहा है। तो आप देख ही सकते हैं इनकी अभी एन एफ टीज़ वगैरह भी लॉन्च हो रही है काफ़ी ज़्यादा। एंड जो टी आर सी ट्वेंटी मेथड है वो अब हर प्लेटफॉर्म पे धीरे-धीरे अवेलेबल हो रहा है, धीरे-धीरे हर प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हो रहा है। अभी आप binance के प्लेटफॉर्म पे भी देख सकते हैं। एंड अभी जस्टिन सन ने थोड़े टाइम पहले ही ट्वीट किया था कि समथिंग बिग इज कमिंग, तो इससे क्लियर इंडिकेशन है कि कुछ बड़ा हो सकता है इनके नेटवर्क में। तो अब हम देखते हैं कि और भी चीज़ें, आप इनका पेज सर्च कर सकते हैं, जस्टिन सन के नाम से होगा। इस बहुत ही अपडेटेड है, बहुत ही जैसे निश्चल सेठी अपडेट करते रहते हैं अपने वजीर एक्स token है, वजीर एक्स प्लेटफॉर्म के बारे में, वैसे ही जस्टिन सन भी अपना ट्रॉन एंड ऑल सब करते रहते हैं। एंड काफ़ी बड़ा पंप इसमें अब आने वाला है बिकॉज काफ़ी जगह ये यूज़ होता है। तो अब पहला token है हमारा, अब लेके चलते हैं हम, पहला token है हमारा ट्रॉन, जो कि लीडर है एंड जो कि काफ़ी काफ़ी कैपेबिलिटीज़ रखता है। अभी एक करंट एवेल्युएशन, एक बहुत टाइम पहले जो भी डंप आया था, पिछला जुलाई अगस्त में डंप आया था, उसमें ये चार से पाँच रुपए का मिलता था और अब ये at a evaluation of eight point three rupees है। आई थिंक सारे आईएनआर में ही डील करते हैं, तो जब भी आईएनआर की ही वीडियो आई है। तो टीआरएक्स जो है अभी 8.3 की इवैल्यूएशन पे है। इसका all time high near about 14 to 15 rupees है, पर ये उससे काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी रखता है। तो I am expecting कि ये दो महीने या तीन महीने के अंदर 14 या 15 रुपीज़ का मार्क टच कर जाए ईजिली, बहुत ईजिली। अभी अभी इसमें करेक्शन आई है, जैसे कि बीटीसी में भी करेक्शन चल रही है। इसका मेन फंडामेंटल ये है कि ये ट्रांजैक्शन के टूवर्ड्स यूज़ होता है एंड काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग जगह यूज़ होता है, जो कि इसको खास बना देती है, इसकी चीज़ें खास बना देती है। अभी ये तीन महीने में फोर्टीन टू फिफ्टीन रुपीज़ जा सकता है ईजिली। इसकी मार्केट कैप भी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ग्रोइंग मार्केट कैप है। तो मैं इसको आराम से फिफ्टीन रुपीज़ एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ till the end of, till the end of December और जनवरी, ठीक है। अभी ऑल्ट सीजन भी आएगा। तो अब हम सेकंड कॉइन लेके चलते हैं आपको बीटीटी के टूवर्ड्स। अब बीटीटी की बात कर ले तो अभी ये at a evaluation of 0.26 rupees चल रहा है। ये काफ़ी टाइम से नीचे करेक्शन मोड में है, अपना एक्यूमुलेशन जोन में है। तो आई होप इसमें कुछ बड़ा मूव आने वाला है अब। एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा कॉइन है ये, बी काफ़ी ज़्यादा अच्छा कॉइन है बीटीटी का। इसका काम क्या है, इसका पी टू पी नेटवर्क में मेनली काम आता है एंड डिसेंट्रलाइजेशन में काम आता है इसका। एंड ये इजीली हर प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, छोटे या बड़े, binance पे भी अवेलेबल है। अभी काफ़ी ज़्यादा करेक्शन मोड में चल रहा है एंड इजीली ये आपको बहुत इजीली 0.6 टू 0.7 रुपीज़ की वैल्यूएशन पे मिल सकता है, जो कि अभी टू एक्स है। इसके बाद इससे two x and hundred percent returns आपको मिल सकते हैं। तो मैं आपको लेके जाता हूँ बीटीटी के टूवर्ड्स, इसके फंडामेंटल्स जानते हैं। पहले तो ये पी टू पी में काम करता है एंड इसके बाकी फंडामेंटल्स जानते हैं। तो इसकी जो मार्केट कैप है, मार्केट कैप इसकी नियर अबाउट 163.85 बिलियन है, जो कि काफ़ी अच्छी मार्केट कैप है। एंड इसकी मार्केट रैंक भी काफ़ी डिसेंट है एंड अच्छी रैंक है। जैसे कि ये काफ़ी कम रुपीज़ में मिलता है, तो कभी-कभार token की मार्केट रैंकिंग अच्छी नहीं होती उस वजह से। तो इसकी मार्केट रैंकिंग भी 71 है एंड एक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है इसके लिए। तो इसकी जो पिछला 24 आवर्स का वॉल्यूम है वो भी 33 बिलियन है, काफ़ी अच्छा अच्छा इसका सपोर्ट है। एंड इसका ऑल टाइम हाई वन रुपीज़ था, ठीक है, वन रुपीज़ था। तो अभी वन रुपीज़ तो नहीं, जब ऑल्ट सीजन आएगा तो ये टू एक्स यहाँ से बहुत आराम से हो सकता है। एंड इसकी मार्केट डोमिनेंस भी काफ़ी अच्छी है।
तो अब जो है जो Tron foundation and BitTorrent है, ये दोनों इंटरकनेक्टेड है एंड एक काम करते रहते हैं, बहुत अच्छा काम करते रहते हैं, पॉजिटिव काम करते रहते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा बुलिश न्यूज़ बीटीटी में अभी थोड़े दिन में आ सकती है। अब थर्ड token जो है, थर्ड token हमारा WINK, इसके लिए मैं बहुत ही ज़्यादा बुलिश हूँ अपकमिंग डेज में। जैसे कि अभी इसने ग्रो किया है अभी रिसेंट टाइम में ही। WINK token के बारे में बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा अभी पंप किया है, अभी एक्यूमुलेशन जोन में आया है दोबारा। इसका 0.06 मतलब 6 पैसे की इसकी वैल्यू भी अभी चल रही है, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा token है एंड इसकी जो सपोर्ट है, मेजर सपोर्ट है, वो 0.0650 के करीब इसका सपोर्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो इसको काफ़ी चीज़ें अलग बनाती है बाकी token से, ठीक है। ये क-, हर एक तो हर प्लेटफॉर्म पे है एंड इसका ऑल टाइम हाई तो कुछ ज़्यादा ही था बट उतना नहीं, ये आराम से अभी थोड़े टाइम में ही आपको three X to four X का रिटर्न बहुत आराम से दे सकता है। इसके पीछे की वजह ये है कि ये गेमिंग प्लेटफॉर्म पे काम करता है, ब्लॉकचेन स्पेस में काम करता है एंड जो भी पेमेंट्स वगैरह होती है वो इजीली ट्रैक कर सकते हैं इसे हम, ठीक है। तो ब्लॉकचेन में अगर इतनी पॉजिटिव या बुलिश न्यूज़ है तो ये काफ़ी ज़्यादा अभी ग्रो करने वाला है, काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी है इसमें। तो अभी इसका रीसेंट पंप आएगा, अभी काफ़ी पंप इसका बचा है, तो यहाँ से टू एक्स या थ्री एक्स तो बहुत आराम से यहाँ से आपका पैसा हो सकता है। अब बात करें इसकी इसमें मार्केट कैपिटलाइजेशन की, तो मार्केट कैप भी इसकी काफ़ी अच्छी खासी है, आपको दिखा देते हैं एक बार। इसकी मार्केट आपको यहाँ पे वाइट पेपर मिल सकता है, कॉइन मार्केट कैप की साइट से वाइट पेपर आपको मिल सकता है। इसकी मार्केट कैप है 59.42 बिलियन एंड इसकी लास्ट 24 आवर्स की जो वॉल्यूम ट्रेडिंग है वो है 18 बिलियन, 18 बिलियन या बहुत अच्छी वॉल्यूम है एंड इसकी मैक्सिमम सप्लाई कुछ ज़्यादा है, तो जैसे ही इसकी सप्लाई वगैरह में थोड़ा डिक्रीज आएगा वैसे ही डिमांड और सप्लाई में फ़र्क आता है, जैसे कि आपको पिछली वीडियोस में मैंने कुछ बताया है। एंड इसकी मार्केट रैंक जो है वो है 124। तो ये क-, जो टो, जो तीनों token है, पहले तो ट्रॉन सबसे लीडर है ट्रॉन, ठीक है, इन दोनों का। Then BTT, BTT की मार्केट रैंक भी 71 है एंड WINK लिंक की भी मार्केट रैंक 124 है एंड काफ़ी ज़्यादा तीनों बुलिश कॉइन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स आपको दे सकते हैं अपकमिंग 2 टू 3 मंथ्स में। और खास बात इसको ये बनाती है कि इनकी जो ट्रांजैक्शंस है, ट्रांजैक्शन इनको डिफर करती है एंड काफ़ी अच्छी वॉल्यूम में ट्रेड करता है ये। तो ये तीनों कॉइन थे, अगर आप इन तीनों कॉइन में सौ सौ या अगर जिसकी पॉकेट अच्छा अलाउ करती है तो हज़ार हज़ार रुपये भी बाय करके चलते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छे रिटर्न दे सकता है। अभी आपको दो दिन की वेट करनी है, अभी डिप बाइंग करनी है, डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग करनी है, तो आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स फॉर श्योर मिल सकते हैं इन तीनों token में। एंड WINK जो भी गेमिंग प्लेटफॉर्म जैसे मेटावर्स वगैरह प्लेटफॉर्म अभी चले पड़े हैं, तो WINK भी आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। एंड इनका N F T air drop भी आता रहता है, तो उसको उससे भी आपको बेनिफिट काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। So I hope you like this video, please like comment please कर देना एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को। तो thank you guys for watching this video, meet you in the next video.